हेलो मेरे फ्रेंड, नमस्ते, प्रणाम। आपको Kusum kitchen vlog में आप लोगों को स्वागत है। तो फ्रेंड, सब्जी रोटी सभी खाना पसंद करते हैं और सब्जी से बना ली ये रेसिपी तो कितना मस्त है, बस पराठा ही है सब्जी वाला। तो देखिए कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड मैं आलू ले ली हूँ, दो आलू है उसको ग्रेट कर ली हूँ और यहाँ पे देखिए बंद गोभी भी है उसको भी ग्रेट कर ली हूँ। और देखिए फ्रेंड, तो बस फ्रेंड ढेर सारी सब्जियों से बनाएंगे ये पराठा। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैं ले ली हूँ गाजर भी ग्रेट करके। तो फ्रेंड आज मेरे पापा शहर जा रहे थे तो वो बोले कि मेरे लिए पराठा बना दो पराठा, क्योंकि रास्ता में कोई क्या होता है सब्जी और ये सब अलग-अलग रोटी लेकर जाते हैं तो खाने में थोड़ा असुविधा होता है। तो पापा बोले कि एक ही में कोई मिलाकर हमको पराठा बना दो। तो हम बोले आलू का पराठा बनाए, तो कह रहे रोज़ रोज़ आलू का ही पराठा खाएंगे, सब्जी घर में है ही है, सब्जी डालकर बना दो, चटपटा भी लगेगा। तो मैं बोली पापा तवा पर सेक के, तो नहीं तवा पर किसी और दिन सेक कर खिलाना, फ्राई करके बना देना। मैं बोली ठीक है। तो मैं अपने पापा के लिए बना रही हूँ। यहाँ पर मैं आटा ली हूँ और इसमें मैं सादा तिल भी दी हूँ और चिली फ्लेक्स भी दी हूँ और स्वाद अनुसार नमक। तो इसको गूँथ लेंगे फ्रेंड। तो मेरे पापा जा रहे हैं, काम है शहर, तो इसीलिए वो जा रहे हैं, तो उनको रास्ता के लिए खाना बनाना था। तो दादी बोली कि अरे कुरकुरा चटपटा बनी है। हम बोले ठीक है। तो हम चल दिए किचन में और किचन में गए तो वहाँ पे तो था ही सब्जी था ही, आटा था ही, तो बस कुछ लाना नहीं था, घर में ही मौजूद था। तो मैं बनाना शुरू कर दी। मेरे पिताजी जा रहे हैं इस काम के लिए क्योंकि लड़का देखने के लिए बुआ बुलाई है, तो इसीलिए मैं बीए पढ़ी हुई हूँ, तो उसलिए पापा शहर थोड़ा जा रहे हैं, उनका काम है। तो शायद मैं वीडियो ना बना पाऊँ क्योंकि पढ़ाई करके नौकरी तो लगा नहीं और इसमें मैं सक्सेस हुई नहीं, तो कितना दिन तक छोड़िए, जाने दीजिए, कोई बात नहीं, एक घर का निजी बात है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे धनिया पत्ता भी ले लिए, सब्जी का पानी निचोड़ के निकाल लेना है फ्रेंड। और यहाँ पे कटी हरी मिर्च, पहले ये वीडियो मेरा मम्मी बनाती थी और मैं उसको शूट करती थी, अभी मैं ही वीडियो बनाती हूँ, मैं ही शूट करती हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा मसाला ले लेना है, थोड़ा जीरा पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर फ्रेंड, और बस एक चिटकी इसमें देंगे नमक, क्योंकि पहले नमक दिए थे तो इसलिए यहाँ पर नमक कम देंगे। और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर आटा भी देखिए गूँथे हुए थे, एकदम नरम आटा गूँथना है जैसे हम लोग रोटी पराठा के लिए बनाते हैं। पराठा ही है फ्रेंड, बस चटपटा पराठा है और सब्जी से भरा हुआ है। तो बस ऐसे ही। तो देखिए यहाँ पर रोटी का जो गोला था वो बना लिए।
अब चलिए इसको बेल लेते हैं। क्या होता है कि परेशानी ना ख़त्म ही नहीं होता है। मेरे पापा बहुत संघर्ष किए, दो बहनें हैं हम, एक भाई है और पढ़ाई भी अब कामयाबी नहीं मिलना मिलना ये तो सबके हाथ में नहीं है। इसमें क्या किया जाएगा, कोई कुछ भी नहीं कर सकता। तो जो भी हो फ्रेंड, तो सर्विस तो मिलना, प्राइवेट जॉब है, पाँच हज़ार छः हज़ार, इसमें क्या ही होगा, आते जाते भाड़ा में ही खर्च हो जाता है। तो जो भी हो, अब शायद वीडियो नहीं बनेगा मेरा, ये लास्ट वीडियो है। और आप लोग अपना प्यार सपोर्ट दीजिएगा, जो भी हो। आगे कोशिश करूँगी बनाने को, बना पाए तो सही, नहीं तो कोई बात नहीं है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड, रोटी को बेल लेना है और जो हम सब्जी को अच्छे से निचोड़ कर और मसाला में मिक्स करके रखे थे उस पर रख के अच्छे से फैला लेना है। और यहाँ पे देखिए किनारे पर ऐसे पानी लगा लेंगे, जैसे रोटी फोल्ड करेंगे ना तो किनारे पानी लगा लेंगे, जैसे हम लोग समोसा बनाते हैं पानी लगा लेते हैं उसी प्रकार से। और इसका मुंह ऐसे करके हम लोग फोल्ड कर देंगे दोनों तरफ से। क्या होगा इसे, वो फटेगा भी नहीं और सब्जी बाहर नहीं निकलेगा, सब्जी पूरा पूरी इसमें प्रॉपर लॉक हो जाएगा फ्रेंड। तो देखिए इस तरफ से ये बनेगा और इसको बेल भी सकते हैं, अगर नहीं बेलना है तो मत ही बेलिएगा, पर हम इसको बेलेंगे क्योंकि थोड़ा पतला हो जाएगा तो अच्छा लगेगा और क्रिस्पी भी होगा। और सादा तिल देने से देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो इसको चलिए बेल लेते हैं, हल्का हाथों से बेलेंगे, एकदम कस के नहीं, ऊपर के ऊपर तरफ से नीचे के नीचे की तरफ से ऐसे करके बेलेंगे, घुमाने की कोशिश नहीं करेंगे, नहीं तो फट जाएगा। ऐसे करके एक बराबर इसको बेल लेंगे। तो आज ये पापा को ले जाने के लिए बनाए हैं। ऐसे घर में सभी को पसंद है पराठा खाना, आप लोगों को पसंद है कि नहीं, अगर है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए इस तरफ से इसको बना लेना है। क्या करो, जब वीडियो बनाती हूँ तो कुछ कुछ बातें आप लोगों से कर लेती हूँ, जैसे दादी का हो तो माफ़ कीजिएगा। तो दूसरा भी ऐसे ही बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इसको भी ऐसे रोटी की तरह बेल लेंगे और इस पर भी सेम उसी प्रकार से आप भर भर के सब्जी इसमें दीजिए, फटने का कोई झमेला नहीं है। और देखिए सुबह के लिए कितना ही हेल्दी नाश्ता है। मैं तो सफ़र के लिए बना रही हूँ, अगर सफ़र में भी जाए तो ऐसा लेकर जाए तो बहुत ही अच्छा है। अगर सुबह में भी अगर सभी सभी के लिए नाश्ता बनाए तो बहुत ही अति उत्तम नाश्ता है फ्रेंड, क्योंकि इसमें सब्जी से भरपूर है। आप इसको तवा पर सेक कर बना सकते हैं, घी के साथ भी बना सकते हैं। मैं इसको तल कर बना रही हूँ क्योंकि पापा बोले कि इसको तल देना बेटा, तो इसीलिए मैं इसको फ्राई कर रही हूँ।
नहीं तो अक्सर ये तावा पर ही बना कर खाते हैं, क्योंकि इतना ऑयल तो ये नहीं ना होता है। तो देखिए ऐसे उलट पुलट करके इसको पका लेंगे। तो पहले गैस को स्लो रखेंगे फ्रेंड, क्योंकि अंदर में जो सब्ज़ी है उसको भी पकना ज़रूरी है। हाई फ्लेम पे नहीं रखेंगे। उसके बाद इसको उलट पुलट करेंगे तो देखिए ये कितना फूल रहा है फ्रेंड। इतना ये फूला फूला बनेगा कि कहने लायक नहीं है। इसमें का जो सब्ज़ी है ना, वो एकदम बहुत अच्छे से पक जाएगी। तो देखिए कितना क्रिस्पी बना हुआ है फ्रेंड। तो उम्मीद करूँगी कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा। हर लाइक को तो बोलूँगी नहीं, क्योंकि आप लोग के ऊपर है और शायद मैं दोबारा बना पाऊँ कि नहीं बना पाऊँ, पता नहीं क्या होगा। जो भी हो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ऐसे करके देखिए बना लेना है। तो देखिए कितना अच्छा बन गया है। तो मैं सर्व कर दी हूँ फ्रेंड टमाटर केचप के साथ, क्योंकि सॉस खाना मेरे घर में सभी को पसंद है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और देखिए फ्रेंड, मैं कट करके दिखा रही हूँ कि इसमें का सब्ज़ी कैसे पके हुए हैं और कैसा बना हुआ है। तो ये देखिए सब्ज़ी से पूरा भरपूर है। देख रहे हैं ना फ्रेंड कितना इसमें सब्ज़ी है और पूरा सब्ज़ी से भरपूर और फूला फूला है फ्रेंड। तो सोच सकते हैं कितना मज़ेदार रेसिपी है। तो उम्मीद करूँगी आप लोग को ये रेसिपी अच्छा लगा। तो आइए फ्रेंड, आप लोग भी खा लीजिए और हम लोग भी खाएंगे, ऐसा नहीं। तो देखिए ज़्यादा ऑयल भी नहीं लेना है और इसको तवा पर भी आप सेक सकते हैं अगर आप ऑयल नहीं खाना पसंद करते हैं तो। तो देख लीजिए फ्रेंड इतना मस्त बना हुआ है सब्जी से भरपूर। तो उम्मीद करूँगी वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर, बाय बाय दोस्तों।